हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज हमारे घर में है जन्माष्टमी और लगभग लगभग सभी लोगों का व्रत है, तो मैंने सोचा कुछ ऐसा बनाया जाए जो कुछ अलग हो। तो मैंने क्या किया, मेरे पास कद्दू रखा हुआ था, मैंने कद्दू की खीर बनाने का सोचा। तो उसके लिए मैंने कद्दू को सबसे पहले ग्राइंड कर लिया, उसके बाद निचोड़ के हम इसका सारा पानी निकाल लेंगे। अभी आप देख सकते हैं कैसा सूखा सूखा हो गया। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें घी डाल के दो तीन इलायची उसको हल्का सा दरदरा कूट के वो डाल देना है। उसके बाद हम सारा कद्दू उसमें डाल देंगे और डाल के ना लगातार चलाते हुए उसको मिक्स कर लेंगे घी के साथ। अगर घी कम लगे तो आप ऊपर से और डाल सकते हैं। उसके बाद इसको हमें ढक देना है और 30 मिनट तक वेट करना है। बीच बीच में चलाते जाइए। इसको मैंने दो बार चलाया था और आप देख सकते हैं कि इसका ये सारा पानी ना सक कर गया है और ये कद्दू मेरा पक गया है। हाथ से छू के देख सकते हैं आप। उसके बाद डालना है इसमें हमको शक्कर और शक्कर को लगातार चलाते हुए मिक्स करना है। इसमें ये ढेर सारा पानी छोड़ देती है। इस पानी को ना हमको पूरा ड्राई करना है। जब ये पानी ड्राई हो जाएगा, शक्कर भी पक चुकी होगी, ये देख सकते हैं आप। इसके बाद इसमें डाला मैंने दूध, और दूध भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कोई भी गाय का या भैंस का, ये ये मैटर नहीं करता है, आप कोई भी दूध इसमें डाल सकते हैं। तो ये दूध डालने के बाद देखिए इसको मैंने लगातार चलाया और उबाल आने तक पकाया इसको। उसके बाद अपना मनपसंद ड्राई फ्रूट डालिए और सर्व करिए और व्रत का आनंद लीजिए।